कि उसको बंद कर आई ओंजी शुर्वा थे मनजदे यहाल आत्मादे टाकान आई आई ओंजी इतरे हैं यहाले हैं यहाले हम अभी उपद्या गाउं में हैं और ऐसे खेत में जहां पर सोईंग आट से दस जून के बीश में हुई है तो कॉटन गुरू के साथ में यहां पर पूरी टीम है ओम जी दालिया है जो यहां के सबसे बड़े जिनर है अमरुत्राओजी देशमुक है बहुत सारे फार्मर है अब इस खेत में हमने देखा के जो कॉटन बॉल्स है उसके उपर कुछ भी चिन है नहीं है कुछ भी साइन नहीं है कोई भी होल नहीं है उस बॉ बॉल्स हुआ है उसने अंदर से खाना शुरू किया है पीलापन होना शुरू हो गया है सड़ना शुरू हो गया है लेकिन बॉल के बाहर कोई भी होल नहीं है यह बॉल्स अंदर गया कहां से यही सवाल बहुत से गाउं में जब हमने देखा है कि इस तरह का प्राब्लम आय तो हमने अग्रिकल्चर डिपार्टमेंट से भी किया है कि यह बॉल्स बाहर से आया है कि अंदर से बाहर आता है इसी बात कर स्टड़ी करना है कि बॉल्स पहले होता है या पिंग बॉल्स से नुक्सान पहले होता है पर इन सब खेतों को दकी यह दिखता है कि अंदर बॉल जो जो तड़ी निगाले आचामदून। दरा कर देखा हुआ। जी। जी। अर्के दिखते है। जी। नमस्कार में अमभूतरा जिश्मक बलतू। नमस्कार में आमभूतरा जिश्मक बलतू। मी हर वर्षी माजेशेतात बरिशी प्रयोक्रत अस्तुकापसला त्यामोलो सम्दा तीन पचार पती राजय तुन बरिशी स्थित करेतात अनि मी बरिशेत बारिक बारिक गोष्टी चाप खुप अभ्यास के लिला आसता आए अनि गेले दोन वर्षा पशू मी गोवर्मेन्ड असे कि कुरुशी मंतरे आसो अनि त्यान सांगीत लेक ए अपलो यह विष्या और चर्चा आपना आस protein and आनि मंग आता याव वर्षी गेले वर्षी जे शेथकरियां दे पाथ होती ते शेवर च टेजला पाथ होती आनि याव वर्षी मी गेले आया का मैना पोसुन बर्याश्या भागात फिर था हुआ समझा जासे की उदारना नागपूर ला ते ता अवयुक्त पनालते कि अज़िया आप दोरा कि लाए और चारी राजया थे बॉंड शेले ले पाथ्चे मरारा सो कोना सुन अनि आड़ डिसात काया थाली क्यात ही ज़िए शुरुवाति ला बॉंड शेलेला है अनि सड्ल्या नांतर है आली याली लिया आ ये अनि आपन इलामतों गुलाबी ब महत्वास रोग है, सदन रोग है, आनि आमी बरेशी वाद पुसुन सांगतों, पन ते मानाय तयार नायत कुरूशी आदी कारे कि वहाँ बाकी चे शास्रदने, कि वहाँ शासन, आनि मनुन शेतकरियान एक संगटित फना महत्वास आए, आनि आम चाहि मननना नाय केला तुमी शेतकरियान नाय केला तुमी बरेशी वाद पुसुन सांगतों, प्रकाष वाइड गोल्ड इनकी एकदम स्टेट फार्ट जिनिंग फैट्री है, आप ने देखा ये आपके सामने हो रहा है और आप आप ही के ये शेतकरी हैं, जिनको हम अभी विजिट कर रहे हैं, तो आपने ऐसा कभी पहले देखा है ओम जी, अभी तक तो प्लाट में आने के बाद ऐसा लग रहा था कि ये बिलकुल ये प्लाट पे किसी प्रकार की बिमारी नहीं है, काफी अच्छा क्रॉप है, हम लोग ऐसा मिला, कि जिसके अंदर ये अली है, पर होल नहीं है, कहीं पर भी उसका होल नहीं है, कपास कहीं कहीं पीला दिख रहा है, बाकी जगा पूरा वाइट है, ये शुरुवात है, और शायद ऐसा भी हो सकता है कि मौसम बहुत अच्छा है, इसकी वज़ा से बिमारी कम फैल होगी, अगर ये भारिश वारिश का मौसम रहता था, तो पूरा अटैक दिखता था, ऐसा लगता है, तो अब अमरुत राओ जी के रहने के बाद में हमारा इस पर कुछ भी बोलना उचित नहीं है, अमरुत राओ जी आपने ये पहली बार देखा है, ये पहली बार देखा कोई अली होंगी, मगर इसमें आखो से दिख रही है कि एक जगह से ये सट रहा है और वहां पर अली चल रही है, तो निश्चित रूप से ये कंट्रोल होना चीए, इतने अच्छे क्रॉप का अधर्वाइज बहुत जादा हरजाना और भुकतान किसान को देना पड़ेगा आचा बरती आउशद कुणती आता पंजाब अमरूत रही है? आपना अमरूत रही है? ने शास्तर नियाचे कामा है तरनी यह उपार्वाइज पार यह उपार शाजडी ग्राम तरनी तीन ग्राम टेप्टोसाइक्लिन थी बहुत जाएजा ह। तुम्हाइब देखाता थोड़ी कारण जितकरी प्रयुक्स वीलाइब अनि बरेशी प्रयुक्त के लिलाइब देखानी अनि तेन चाहितात पन असला तर साध्या शितकरी चेह शितकरी चाहिए असल अजितकरी अच्छी अच्छी आप बूम कार्या शितकरी अच्छी प्रयुक्त करता थे चाहिए अब बारिश याफ्री क्लावडी वेदा रहा ना तो इसको स्प्रेड होने में इसको फेलने में ज्यादा समय नहीं लगए अज आज दिवसत प्लाट बिगडून जाई जार व प्लाट काफी अच्छा है बहुत कर्म परमाने पन इसको यहीं पर चेक हो जाना चाहिए यहीं पर अगर कोई आपती आने वाली है तो उसको वहीं पर रोक लीजे टैंक यू